स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन। और आज की इस वीडियो में हम Physical Education के मोस्ट Important Questions देखने वाले हैं। यह एपिसोड नंबर दो है। पहला एपिसोड अगर आप सबने नहीं देखा है तो प्लीज़ आप पहले एपिसोड को देख लेना, क्योंकि एपिसोड की सीरीज में हम Important Questions आपको करवाने वाले हैं, जितने हमसे हो पाएंगे आपकी पूरी मदद करेंगे। और प्लीज़ आप अपना सपोर्ट करें, वीडियो को मैक्सिमम लाइक कर दीजिए और कमेंट भर भर के कमेंट करिए कि आपको वीडियो कैसी लगी। ठीक है, तो चलिए वीडियो को अब हम स्टार्ट करते हैं। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, मेरा यूजर नेम आपके सामने लिखा हुआ है, अपनी समस्याएं आप आके बता सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो class twelve E S P new group हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वेबसाइट पे आपको नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे, W W W dot Eklavya study point dot com, even करवा दिए गए हैं, आप जाके वेबसाइट को विजिट करिए, आपको नोट्स मिल जाएंगे वहाँ पे। आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है, प्रीमियम कोर्स अवेलेबल है हमारा इंग्लिश और पोल साइंस का। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप हमारे मोबाइल ऐप एकलव्य ऑफिशियल से जाके उसको परचेज कर सकते हैं। आपको इसमें रिवीजन समरी मिलेगी, ठीक है, इंग्लिश की बात कर रहा हूँ मैं, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस मिलने वाले हैं आपको, ये सभी रिकॉर्डेड वीडियोस होंगी इसके अंदर, और MCQs भी आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, तो इंटरेस्टेड बच्चे ले सकते हैं। तो आज का हमारा सबसे पहला जो प्रश्न है वो ये है कि एक खेल समिति का प्रमुख डैश निदेशक होता है। ठीक है, कैसा मतलब, मतलब कौन सा, मतलब क्या होता है वो, ठीक है, कि तकनीकी निदेशक होता है खेल समिति का जो प्रमुख होता है, या वो सुरक्षा का निदेशक होता है, प्रशासनिक निदेशक होता है, निदेशक मतलब डायरेक्टर होता है, ठीक है, या मनोरंजन का निदेशक होता है। तो खेल समिति का जो प्रमुख होता है वो प्रशासनिक निदेशक होता है, पूरे एडमिनिस्ट्रेशन का ही वो डायरेक्टर होता है। तो हम कह सकते हैं ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा हमारा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। डैश एक व्यवस्थित क्रम में टीमों को व्यवस्थित करने की प्रक्रिया है, यानी कि एक ऐसा प्रोसेस है कि जिससे हम एक व्यवस्थित तरीके से, अ, जो है क्रम में टीमों को मतलब व्यवस्थित करते हैं। टूर्नामेंट, फिक्सचर, सीडिंग या बाय। तो इसमें सही आंसर फिक्सचर हो जाएगा। फिक्सचर जो होता है आपका, फिक्सचर की प्रक्रिया, वो उसी से मतलब हम क्या करते हैं, एक व्यवस्थित रूप देते हैं हम, ठीक है, कि जैसे भी टूर्नामेंट शुरू होने से पहले एक व्यवस्थित क्रम में टीमों को व्यवस्थित करना। ठीक है, अगला प्रश्न है अब हमारे सामने, इनमें से कौन खाद्य असहिष्णुता का लक्षण नहीं है? कौन सा ऐसा लक्षण है जो कि खाद्य असहिष्णुता का लक्षण नहीं है? ठीक है, फूड इंटॉलरेंस, मतली, अत्यधिक खाना, पेट दर्द या फिर घबराहट। तो इसके अंदर मतली ये हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ज़्यादा हद से ज़्यादा खा लेते हैं हम, या जब खाना सहा नहीं जाता तो हो सकता है जी घबराए। अत्यधिक खाना ये कोई ऐसा लक्षण नहीं है, ठीक है, कि मतलब खाद्य असहिष्णुता से आप बहुत ज्यादा खाना खाने लग जाओगे, फिर उसके बाद पेट दर्द हो सकता है, ठीक है, घबराहट भी हो सकती है। तो हम कह सकते हैं ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा कहीं ना कहीं, क्योंकि खाद्य असहिष्णुता के लक्षण की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है, तो ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा चपटे पैर के लिए एक उपचारात्मक व्यायाम है? यानी कि अगर चपटे पैर हो तो ऐसे में कौन सा वो आप व्यायाम कर सकते हो जो आपको उपचार के लिए अच्छे से काम आए? पैरों की उंगलियों पर उठना यानी कि पंजों पर खड़ा होना, सीढ़ियां चढ़ना, साइकिल चलाना या फिर ये सभी। तो कहीं ना कहीं ये सभी उपचारात्मक व्यायाम हो सकते हैं जिससे आपको काफी मदद मिलती है चपटे पैरों में, और पंजों पे खड़ा होना, सीढ़ियों पर चलना, साइकिल चलाना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम। महिलाओं ने वर्ष डैश से खेलों में भाग लेना शुरू किया। कौन से वर्ष से महिलाओं ने भाग लेना शुरू किया था? 1800 या फिर 1850, ठीक है, 1850 या 1900 या फिर 1950। तो देखिए इसका सही आंसर 1900 होगा, क्योंकि अगर हम बात करें जो हमारे आधुनिक ओलंपिक हुए थे एथेंस में 1896 में, वहां पे तो इतना पार्टिसिपेशन नहीं था महिलाओं का, लेकिन महिलाओं ने सन 1900 के बाद से यहाँ पे मतलब जो है भाग लेना शुरू किया, ठीक है, तो 1900 हमारा सही आंसर हो जाएगा। पेशीय संकुचन के लिए मुख्य ईंधन कौन सा पोषक तत्व है? यानी कि जो हमारी जो मांसपेशियां हैं, जो हमारी मसल्स हैं, उसके जो कॉन्ट्रैक्शन होता है, जो संकुचन होता है, उसके लिए मेन ईंधन का काम कौन सा पोषक तत्व करता है? कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन्स या विटामिन्स। तो कार्बोहाइड्रेट वो होता है पोषक तत्व जो हमारे लिए ईंधन का काम करता है, ठीक है, फ्यूल का काम करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अब हम। देखिए अब चित्र आधारित प्रश्न है, जैसा कि मैंने आपको कहा था हम हर तरीके से आपकी तैयारी करवाएंगे, बस डिपेंड करता है कि आप हमें सपोर्ट करिए, हम आपको हर तरीके का प्रश्न देंगे जो भी आपकी तैयारी हो सकती है। तो ये जो लड़का बैठा हुआ है ये कौन सा आसन कर रहा है? हल आसन, वज्रासन, भुजंग आसन या त्रिकोण आसन? तो ये जो लड़का बैठा हुआ है आपके सामने ये वज्र आसन कर रहा है, ठीक है, तो हम कह सकते हैं ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। तो आप इसको पहचान लेना, हो सकता है ये मैच द फॉलोइंग करके आ जाए, पर डिपेंड ये करता है कि आपको आसन याद रहना चाहिए, फिर प्रश्न चाहे किसी भी तरीके का आ जाए। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब आपके सामने एक और चित्र दिया हुआ है, यहाँ पे एक आसन किया जा रहा है, आपको बताना है ये कौन सा आसन हो रहा है यहाँ पे, हल आसन, हस्तासन, भुजंगासन या त्रिकोणासन। तो ये आसन जो आपके सामने आपको नजर आ रहा है ये हस्तासन है, ठीक है, हस्तासन है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हो हाथों को पूरा ऊपर खींचा जा रहा है, हस्तासन आपका हो जाएगा।
अगला प्रश्न है अब हमारे सामने, ये जो आपको फोटो दिखाई दे रही है, ठीक है, इसमें आप देखोगे घुटने टकरा रहे हैं आपस में, यहाँ से देखो, यहाँ से देखो, तो ये क्या है? ये चपटे पैर हैं या फिर नॉक नीज है या गेनो वेलगम है या बी तथा सी दोनों है? तो ये कौन सी विकृति है? आप सोचोगे नॉक नीज है, बिल्कुल सही, पर आप अगर ऑप्शन बी करोगे तो ये गलत होगा। अब आप पूछोगे क्यों? क्योंकि नॉक नीज को गेनो वेलगम नाम से भी जाना जाता है, तो इसीलिए ऑप्शन डी सही होगा, बी तथा सी दोनों। इट मीन्स नॉक नीज तो है ही है ये, पर इसको गेनो वेलगम नाम से भी जाना जाता है। ओके, सो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। प्लीज सभी चित्रों को ध्यान से याद रखना, आपको एपिसोड्स में मैं बहुत सारे चित्र देने वाला हूँ जो भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं जिस भी तरीके के, और आपको जरूर मिलेंगे आपके एग्जाम में ये चित्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब एक कथन है आपके सामने लिखा हुआ, कथन ये है कि योजना गलतियों की संभावना कम करती है। सही बात लिखी हुई है, कुछ गलत नहीं है इसमें। हमें खेलों से पहले योजना बनानी चाहिए, ये भी सही है। तो इसमें आप क्या सोचते हो, क्या हो सकता है? यस, अभिकथन और कारण दोनों सही है और ये इसकी सही व्याख्या करता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका बहुत ही आसान तरीके से आएगा ये अभिकथन और कारण, आप देखते ही समझ जाओगे। दोनों फैक्ट को पढ़ लेना, एक भी अगर आपको अलग लगता है थोड़ा सा, ठीक है, जो रिलेटेड सा ना लगता आपको, तो वो समझ लेना वो गलत है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो अब इसी तरीके से हमारा एपिसोड आज का यहाँ पे खत्म होता है। अगले एपिसोड में क्वेश्चंस और बढ़ाए जाएंगे, नए नए तरीके के लाए जाएंगे, पर डिपेंड करता है अगेन आपके रिस्पॉन्स के ऊपर। सभी वीडियोस को आप हमारे देखते चलिए, एमसीक्यूज की भी वीडियोस हमने ज़्यादा से ज़्यादा बना रखी हैं, चैप्टर वाइज एक्सप्लेनेशंस भी बना रखी हैं हमने, तो आप प्लीज़ वीडियो को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को आप मैक्सिमम शेयर कर दें मैक्सिमम ग्रुप्स में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।